अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel Farhat food fusion. आज मैं आपके साथ अपने चैनल पर शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी खड़े मसाले का कीमा। और आप देख सकते हैं कि ये कितना ज़बरदस्त लग रहा है। तो चलें आइए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने पैन के अंदर शामिल किया है आधा कप ऑयल और इसके अंदर चार अदद मीडियम साइज़ की प्याज को चॉप करके स्लाइस में कट करके शामिल कर देंगे। और प्याज को हमें उस वक्त तक फ्राई करना है जब तक ये थोड़ी सी सॉफ्ट ना हो जाए, यानी इसका कलर हल्का सा लाइट पिंक सा आ जाएगा जब तक हमें इसे फ्राई करना है। और अब आप देख सकते हैं कि इसका कलर चेंज होना स्टार्ट हो गया है और ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई है। तो इस स्टेज पर इसके अंदर शामिल करेंगे साबुत गरम मसाला, जिसमें हमने लिया है एक टेबल स्पून ज़ीरा, दस से बारह अदद हमने ली हैं काली मिर्चें, पाँच से छः अदद लौंगें, दो अदद तेज़ पत्ते, दो इंच का टुकड़ा दालचीनी का और एक अदद बड़ी इलायची। ये सारा साबुत गरम मसाला प्याज में शामिल कर दिया है और इसे हल्का सा करेंगे फ्राई। और साथ ही बारह अदद हमने साबुत लाल मिर्च ली है और इसे चॉप कर लिया था, ये शामिल कर देंगे। इसके साथ ही पाँच से छः कलियाँ हमने लहसुन की ली थी, उसे भी चॉप करके इसमें शामिल कर देंगे। अच्छा, क्योंकि ये खड़े मसाले का कीमा है तो इसके अंदर सारी चीज़ें जो हैं वो रॉ फॉर्म में ही जाएंगी। इसके साथ ही इसके अंदर तीन से चार अदद हमने हरी मिर्चें ली थी, उसे चॉप कर लिया था और साथ ही लहसुन अदरक का हमने दो इंच का टुकड़ा चॉप कर लिया था, वो चला गया। अच्छा, कीमा हमने लिया है मशीन का आधा किलो, ये शामिल कर देंगे। थोड़ा थोड़ा सा सब चीज़ों को फ्राई करेंगे। और अब इसके अंदर जब थोड़ा सा ये सब फ्राई हो जाएगा तो इसमें हम शामिल कर देंगे नमक हस्ब ज़ायका। अच्छा, हमने वन टेबल स्पून नमक ऐड किया था, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शामिल कर सकते हैं। अच्छा, इसके साथ ही हमने इसमें टमाटर शामिल किए हैं, दो अदद बड़े साइज़ के टमाटर लिए थे मैंने, और चार अदद ग्रीन चिलीज़ हरी मिर्चें साबुत शामिल कर दी। और अब इसके साथ ही इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड करके टेन मिनट्स तक इसे कवर करके कुक होने तक छोड़ देंगे। और ये दस मिनट हो चुके हैं, टमाटर भी गल चुके हैं। और मशीन का कीमा तो आपको पता ही है कि वैसे ही जल्दी गल जाता है। और अब इस स्टेज पर इसको अच्छी तरह से हमें भूनना है, फ्राई करना है। थोड़ा सा अदरक शामिल कर दिया है चॉप किया हुआ।
और इसे उस वक्त तक हम भूनते हैं जब तक इसका ऑयल ऊपर ना आ जाए या तेल ना छोड़ दे। अच्छा, ये बिल्कुल रेडी हो चुका है, इसे डिश आउट करेंगे। ये बहुत ही इजी रेसिपी है और मेरे पास दो तीन रिक्वेस्ट आई थी खड़े मसाले के कीमा की, तो इसीलिए हमने अपने चैनल पर आपके साथ ये रेसिपी शेयर की है। अगर आपको भी इसी तरह की अच्छी अच्छी रेसिपीज़ चाहिए तो आप मेरे चैनल पर कमेंट करें और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।